जाए एक शोक ग्रस्त अर्जुन श्लोक नमबर इकिस अर्जुन ने कहा हे अच्चुत मेरे रत को दोनों सैनाओं के मध्य ले चलें श्लोक नमबर चौबिस संजे ने कहा हे भरत्वंशी धृत्राष्ट निद्रा को वश्मे करने वाले अर्जुन के ऐसा कहने पर श्री कृष्ण ने उस उत्तम रत को दोनों सैनाओं के बीच में लाकर खड़ा कर दिया श्लोक नमबर पच्चिस भगवान श्री कृष्ण ने भीश्म, द्रौन तथा सभी महान योद्दाओं के सामने कहा हे पार्थ यहां पर एकत्रित सभी कुरूओं को देखो तो अब अर्जुन भगवान श्री कृष्ण को कहता है कि भाई मेरे रत को कृपया दोनों सेनाओं के मद्धे में लेके चलिए क्योंकि वो भी अब निरिक्ष्ण करना चाता है स्ट्रेंथ देखना चाता है दूसरी आमी की जैसे आप असेस्ट्मिन करते हो आप देखना चाते हो किस से लड़ने आए हो और जब भगवान शी कृष्ण रत को मद्धे में ले जाते हैं तो वो अरजुन को कहते हैं कि देखो यहां भीश्म पितामा दोना चाहरे और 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 भी तुम्हारे जब लों कहते हैं कौरव यहां उपस्त हैं देखिए यह इस लोग बहुत इंपॉर्टन्ट है अब भग अब भगवान शी किष्ण ने जो अर्जुन के सबसे ज़रा चहेते लोग हैं अर्जुन बहुत ज़रा प्यार करता था अपने दादाजी से बहुत अटेश्ट था भीश्म पितामा से और दोना चाहरे तो उनके टीचर हैं और बेसिकली दोना चाहरे के लिए भी अर्जु अर्जुन एक फेवरिट स्टुडेंट थे उनके तो जब उनने का और अन्य कौरवों को देखो मतलब यहां पर बात हो रही है इसे कुरुओं को देखो जैसे आप गुपता है शर्म है तो एक फैमिली ट्री होता है आपका उस तरह से अर्जुन को भगवान एंफसिस डाल के कह रहे हैं देखो तुम यहां पर जिन से लड़ने आए हो वो तुम्हारे सब रेलेटिव्स हैं तो उसको जैसे नॉर्मल यूमन बिंग्स बॉडिली कॉंशिसनेस लाइफ में सोचते हैं ना अपने आपको शरीर मानते हैं और उनकी सारी समस्याएं प्रॉब्लम उससे जुड़ी होती हैं मेरा फाइदा मेरा नुकसान मेरे रिष्टेदार तो अर्जुन को उसी तरह की सोच में भगवान लेके जा रहे हैं ताकि फिर वह ब्रमित हो और एक एवरेज जीमन बिंग की तरह कॉश्चन्स पूछे क्योंकि अगर अर्जुन कोश्चन्स पूछेगा तब भागवान सुनाएंगे तो ऐसा समझे जी जी कि भागवान गीता एक परफेक्ट कॉश्चन और परफेक्ट कॉश्चन्स जो है सारे कन जो हम सब के कॉश्चन्स हैं और भागवान श्री कॉश्चन और पॉफेक्ट आंसर्श जो देंगे वही भागवजीता है यहां से भागवान अर्जुन को यह मैसेज दे रहे हैं और कहीं न कहीं उसको माया के जाल में डाल रहे हैं देखिए समझना पड़ेगा आपको कि अर्जुन को वो तो भगवान का पार्शद है ठीक है भगवान अर्जुन से एक रोल प्ले करवा रहे हैं इसलिए उसको उस कन्फीजन में डाला जा रहा है आप यह समझिए कि जब जिन्दगी में आपको कि डिसीजन लेने होते हैं तो सबस्यादा कन्फीजन कहां आती हैं जितना जबाता आपकी अटाइठ्मेंट जहां होगी वही आप ज़ादा भ मित हों जाते होे हैं जिसे हम छोटे बच्चे होते हैं तो लाइफ छोड़ी सिंपल होती है बार में जैसे से हमारी अटाइच्मेट बढ़ती जाती हैं आपनी पुजिशन को लेके money को लेके तो decision making अतनी मुश्किल होती जाती है जैसे मान जी कि आप एक surgeon है हो सकता है आपने 500 surgery कर रखी है तो आपको डर नहीं लेगता गभी surgery करने से लेकिन मान लीजी है कि आपको अगर अपने बेटे के ओपर surgery perform करनी ही हो, क्या आपको डर लगेगा? I'm sorry, yes. अपको डर लगना शुरू हो जाएगा, और हो सकते हैं, आपके हाथ भी कामना शुरू हो जाएगा, बिकाॉज जब आप यह जादा सोचना शुरू कर देते हो, ओ, ओके, यह तो मेरा बेटा है, अगर इसको कुछ हो गया तो, तो कहने का मतलब है कि जब आप यह सोचते हो, कि मुझे अपने relative से deal करना है, अपनी family से deal करना है, जब attachment based thinking आ जाती है, वहाँ से confusion शुरू होती है, इस शलोक में अचली भगवान ने अब, वो base बना दिया है, कि अरजुन, अब इस तरह से सोचना शुरू कर देगा, कि वो अब यहां से भूलने वाला है, कि वो एक true warrior है, और वो एक soul है, उसका काम भगवान की निर्देश में रहते हुए अपनी duties को perform करना है, कल्यूगी जीव, हम सब यही तो भूले पड़े हैं न, अब वो कैसे normal human beings बात करते हैं, इस लोक के बाद, वो हम, अरजुन के हैं और समझने वाले हैं, शुमात भागोत गीता की, जाएंगे